Aaj ki is video me mai apako malathion 5% डस्ट पाउडर के बारे में बताऊंगा, जिसका प्रयोग फसल का नुकसान करने वाले कीट पतंगों को मारने के साथ साथ उन्हें भगाने के लिए भी किया जाता है। इसका प्रयोग घर, सार्वजनिक स्थलों, अस्पतालों व गंदगी भरे जगहों से मच्छर, मक्खी, काकरोच भगाने के लिए भी किया जाता है। malathion ऑर्गेनोफॉस्फेट परिवार का कीटनाशक है जो एसिटाइल कोलिनेस्टेरेज अवरोधक के रूप में कार्य करता है। ये एसिटाइल कोलिनेस्टेरेज अवरोधक आपको समझ में नहीं आया होगा, इसीलिए इसे आप सिंपल सी भाषा में ऐसे समझ लीजिए कि अगर कोई कीट अपने सुई आकार चूसक मुंह से इस दवा को चूस लेता है या उसके शरीर पर यह दवा पड़ जाती है तो ये दवा उस कीट को उसके तंत्रिका तंत्र पर प्रहार करके मार देती है। ज्यादातर देखा यह जाता है जहां भी जिस भी पौधे पर malathion पड़ा होता है वहां उस जगह पर उस पौधे पर कीट जाना ही छोड़ देते हैं और ये तब तक छोड़े रहते हैं जब तक malathion का असर बना रहता है। फसलों में इसका प्रयोग लगभग सभी फसलों में किया जाता है। साग सब्जी में malathion का प्रयोग 5 किलोग्राम प्रति एकड़ तथा धान, गेहूं, ज्वार, बाजरा, मक्का इत्यादि फसलों में 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से करना चाहिए। इसकी टॉक्सिसिटी ज्यादातर ब्लू लेवल की होती है, लेकिन कुछ कंपनियां इसे येलो लेवल की भी बनाती हैं, तो ये आपको येलो लेवल में भी मिल जाएगी। वेटिंग पीरियड का समय निर्धारित तो नहीं है, लेकिन यहाँ एक बात निर्धारित जरूर है कि जिस फसल पर आपने प्रयोग किया है वहां पर ये जिस समय तक मौजूद है वहां कीट का आक्रमण तब तक नहीं होगा। malathion का प्रयोग कृषि कार्य में सबसे ज्यादा धान में लगने वाली गंधी को भगाने के लिए किया जाता है या फिर उन्हें मारने के लिए किया जाता है, ऐसा भी आप कह सकते हैं। अगर आप गंधी को भगाने के लिए या मारने के लिए malathion का प्रयोग करने जा रहे हैं तो आपको सुबह या शाम के समय में प्रयोग करना चाहिए, जिससे आपको बेहतर परिणाम मिल सके। मुझे नहीं लगता है कि इसके मार्केटिंग नाम और निर्माता कंपनी के बारे में बात करने की जरूरत है, क्योंकि इसे ज्यादातर फालीडाल के नाम से या फिर malathion के नाम से खरीदा और बेचा जाता है। तो आज की इस वीडियो में इसी छोटी सी जानकारी के साथ मैं चाहूंगा आपसे इजाजत। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, राम राम।
Subscribe and press the bell icon on the YouTube app to never miss an update.